अजनी परिसर से लापता हुए एक व्यक्ति की खापा में हत्या किए जाने का सनसनीखेज खुलासा हुआ है। बताया जा रहा है कि पत्नी ने ही सुपारी देकर उसकी हत्या करवाई। पिछले पाँच दिनों से वह लापता था और अजनी थाने में उसके गुमशुदा होने की रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई थी। मंगलवार को खेकरा नाला परिसर में उसकी लाश मिली थी।
इस मामले में दो आरोपियों को हुड़केश्वर पुलिस ने गिरफ्तार किया है। मृतक सरस्वती पैलेस वंजारी नगर निवासी प्रदीप जनार्दन बागड़े बताया गया। पकड़े गए आरोपियों में पवन विट्ठल चौधरी और सुमित का समावेश है। प्रदीप नरेंद्र नगर परिसर में बिरयानी की दुकान चलाता था। जानकारी के अनुसार विगत 15 सितंबर को प्रदीप अपने घर से निकला था। 16 सितंबर को उसने अपनी पत्नी को फोन लगाया था। केवल 20 सेकंड के इस कॉल में प्रदीप की तरफ से कोई आवाज नहीं आई। इसके बाद प्रदीप का फोन बंद हो गया। परिजनों को चिंता होने लगी और दूसरे दिन अजनी थाने में प्रदीप के लापता होने की शिकायत दर्ज करवाई गई। पुलिस ने प्रदीप के नंबर का टावर लोकेशन खंगालना शुरू किया। उसका आखिरी लोकेशन खापा से 135 किलोमीटर दूर वरुण में था। मंगलवार की सुबह खापा पुलिस को खोखरा नाला परिसर में स्थित एक बड़े पाइप में लाश पड़ी होने की जानकारी मिली। पुलिस मौके पर पहुंची तो लाश सड़ चुकी थी। कुत्तों ने लाश को खींचकर बाहर निकाल दिया था। जेब में पुलिस को ड्राइविंग लाइसेंस मिला, जिससे प्रदीप की पहचान हुई। इसी बीच पवन और सुमित ने हुड़केश्वर थाने में सरेंडर किया। बताया जाता है कि प्रदीप की पत्नी सीमा ने ही दो लाख पचास हजार रुपए में सुपारी देकर उसकी हत्या करवाई है। इस मामले में और भी आरोपियों का समावेश हो सकता है। ग्रामीण पुलिस प्रकरण की जांच में जुटी है।